आईपीएल का सीजन आने वाला है या आप लोग कह सकते हैं कि आ गया है, क्योंकि 22 से 23 मार्च जो है वो आईपीएल का पहला मुकाबला खेला जाएगा और उससे पहले Mumbai Indians इससे पहले काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रही और फिर से एक बार चर्चा में आ गई, क्योंकि बार बार Rohit Sharma को लेकर के सवाल उठ रहे हैं। Rohit Sharma को सवाल, Rohit Sharma को लेकर के सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि Rohit Sharma काफ़ी लंबे समय से Mumbai Indians के कप्तानी करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन अब Rohit Sharma की जगह आप लोग को hardik pandya कप्तानी करते हुए नजर आएंगे और Rohit Sharma जो है वो काफ़ी सारा ऐसा खबर फैल रहा है, अभी भी जो है वो मुंबई से दूसरे टीम में जा सकते हैं, क्योंकि ट्रेडिंग विंडो जो है वो चालू है। दूसरी टीम ट्रेड करने के लिए Rohit Sharma को तैयार है और जो कॉन्ट्रैक्ट है वो Mumbai Indians से है और Rohit Sharma Mumbai Indians से कॉन्ट्रैक्ट तोड़ सकते हैं। और Rohit Sharma जिस टीम से खेलेंगे, Surya Kumar yadav ने भी ऐलान कर दिया है कि अगर Rohit Sharma अपना कॉन्ट्रैक्ट तोड़ते हैं तो Surya Kumar yadav भी अपना कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने के लिए तैयार हैं। यानी hardik pandya जो है वो अकेले रह जाएंगे, क्योंकि hardik pandya Mumbai Indians के कप्तान तो बन गए हैं, लेकिन Rohit Sharma और Surya Kumar yadav दोनों इस टीम से बाहर हो सकते हैं। वैसे Rohit Sharma बाहर होने की जो Rohit Sharma की चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि सबसे पहले तो रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की टीम ने Rohit Sharma पे काफ़ी सारी बोली लगाई। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स की टीम भी चाह रही थी कि Rohit Sharma दिल्ली कैपिटल्स की टीम से खेले, क्योंकि hardik pandya जब Mumbai Indians में आए तो hardik pandya एक शर्त लेकर के Mumbai Indians में आए कि अगर मैं Mumbai Indians में आता हूं तो फिर मैं कप्तानी करूंगा, और Mumbai Indians ने इस शर्त को मान लिया और hardik pandya को कप्तान बना दिया। और hardik pandya अभी जितने भी मुकाबले हो रहे हैं, मुकाबले भी नहीं खेल रहे हैं, hardik pandya अपने फिटनेस पर ध्यान दे रहे हैं ताकि आईपीएल में hardik pandya अच्छा परफॉर्मेंस कर सके। वैसे गुजरात टाइटंस में hardik pandya थे तो गुजरात टाइटंस में भी अच्छा कर रहे थे hardik pandya. hardik pandya के लिए Mumbai Indians ने कितनी बड़ी रकम चुकाई, सबसे पहले तो गुजरात टाइटंस की टीम को Mumbai Indians ने 100 करोड़ दिए, उसके बाद hardik pandya को 17 करोड़ दिए, यानी टोटल hardik pandya के लिए Mumbai Indians ने एक प्लेयर के लिए 117 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। और वहीं जो Rohit Sharma है वो अगर ऑक्शन में बिकते तो Rohit Sharma काफी महंगे साबित होते। वैसे Rohit Sharma पहले ही ट्रेड कर लिए गए हैं, Rohit Sharma पहले ही रिटेन कर लिए गए हैं। अगर Rohit Sharma रिटेन नहीं किए जाते, Surya Kumar yadav रिटेन नहीं किए जाते तो ऑक्शन में काफ़ी महंगे दोनों साबित हो सकते थे। लेकिन अभी काफ़ी सारा चांसेस है कि Rohit Sharma दूसरी टीम से जो है नजर आ सकते हैं, क्योंकि Mumbai Indians से लगातार Rohit Sharma की जो है वो अनबन चल रही है, बहुत ज़्यादा अनबन चल रही है Rohit Sharma की Mumbai Indians से। और अगर Rohit Sharma Mumbai Indians छोड़ते हैं तो Surya Kumar yadav भी Mumbai Indians छोड़ने के लिए तैयार है। वैसे आप लोग क्या कहना चाहते हैं, hardik pandya बेस्ट कप्तान हो सकते हैं Mumbai Indians के लिए या Rohit Sharma? नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।